जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि के बारे में। तुला राशि के जातक अगर आप हैं तो आप ज़रूर इस वीडियो को अंत तक देखें, और अगर आप नहीं हैं तुला राशि के जातक तो भी आप देखिए कि तुला राशि के लोगों की ये खूबियाँ सही हैं या नहीं हैं। तो दोस्तों, तुला राशि की हम बात कर रहे हैं। राशि चक्र की सातवीं राशि तुला राशि है और इसके जो स्वामी ग्रह हैं वो हैं शुक्र ग्रह। देखिए, इस राशि का जो चिन्ह है वो है एक तराजू लेकर बीच सड़क पर एक व्यक्ति खड़ा हुआ। ये जो तराजू का चिन्ह है ये दिखाता है कि किस तरह से संतुलित रखा जा सकता है, किस तरह से संतुलन बनाकर रखा जा सकता है। और इस राशि का स्वामी जो है वो शुक्र ग्रह है, जिसकी बहुत सी खासियत तुला राशि के जातकों में आपको देखने को मिल सकती है। देखिए, शुक्र ग्रह जो होता है वो सौंदर्यता का कारक ग्रह होता है, कामुकता का कारक ग्रह होता है, कला का कारक ग्रह, रचनात्मक भौतिक सुखों का कारक ग्रह तुला राशि वाले जातकों में ये गुण पाए जाते हैं, क्योंकि शुक्र के ये गुण हैं जो तुला राशि में ट्रांसफर होते हैं। इसीलिए इन जातकों में ऐसी चीज़ों को बहुत अधिक मात्रा में देखा जा सकता है। लेकिन इसके अलावा और कितनी खूबियाँ होती हैं ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, तुला राशि के लोगों को अगर आप देखें तो इनके चेहरे को अगर आप ध्यान से देखें तो उसमें आत्मविश्वास झलकता है, यानी इनके ऊपर, इनके अंदर बेहद आत्मविश्वास होता है, ये हमेशा आत्मविश्वासी होते हैं। और इस राशि की अगर आप महिलाओं को देखें तो वो काफ़ी आकर्षक होंगी। अगर वो देखने में भी सुंदर नहीं होंगी तो भी उनमें एक गजब का आकर्षण होता है अपनी तरफ लोगों को आकर्षित करने का, यानी अपनी पर्सनालिटी को ये काफ़ी अच्छा बनाकर रखते हैं। मनमौजी होते हैं, बहुत हंसमुख स्वभाव के होते हैं, सभी के साथ अच्छे से सामंजस्य ये बना लेते हैं, सबके साथ बहुत अच्छे व्यवहार बनाकर चलते हैं। ये बड़े माहिर होते हैं दूसरे व्यक्ति को अट्रैक्ट करने में और योजनाएं बनाने में भी बहुत माहिर होते हैं। साथ ही देखिए, ये इस बात का बेहद ध्यान रखते हैं कि इनके द्वारा दूसरों को हानि ना पहुंचे। किसी भी कार्य को अगर ये करते हैं तो उसे बहुत सोच समझ कर काम को करना ये पसंद करते हैं, यानी विवेक से काम करना पसंद करते हैं। झूठ बर्दाश्त नहीं होता है, अगर कोई इनके सामने झूठ बोले तो ये उसे बर्दाश्त भी नहीं कर, आ, कर पाते हैं। और दूसरों की अगर मदद की कहें तो दूसरों की मदद के लिए हमेशा तैयार रखें। अगर कोई इन व्यक्तियों को, जो तुला राशि के जातक होते हैं, इन व्यक्तियों को अगर कोई एक बार प्रेम से कुछ बोल दे तो ये उस पर सब कुछ समर्पित कर सकते हैं, उसकी इतनी मदद करते हैं, हमेशा मदद को तैयार रहते हैं, अपने कार्य के प्रति जिम्मेदार होते हैं और अगर मदद करने की किसी की ठान लें तो उसे भी ये अपने प्रति जिम्मेदारी मान लेते हैं।
इस राशि की जो स्त्री होती है उनको पति तथा पुरुष को पत्नी बड़ी भाग्यशाली मिलती है, जो इनके भाग्य में एक बड़ा रोल अदा करती है। देखिए, तुला राशि के जो अंतर्गत लोग आते हैं, अगर हम नेम अकॉर्डिंग देखें तो तुला राशि के जातकों के जो नाम का पहला अक्षर होता है वो रा, री, रू, रे, रो और ता, ती, तु, ते, इन नामों से उनका नाम शुरू होता है। ये पहला वर्ड होता है उनके नाम का। ऐसे जातक तुला राशि के जातक होते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो इन लोगों में आपको ऐसी बहुत सी क्वालिटी दिखाई देंगी। और देखिए, अगर इनका हम नकारात्मक पक्ष देखें, जो इनकी नेगेटिव बात है, तो देखिए इनका जो कम्युनिकेशन स्किल है वो थोड़ा कमज़ोर होता है। ये अपनी भावनाओं को समय आने पर व्यक्त कर पाने में नाकाम होते हैं, जो इनका एक बड़ा नेगेटिव पक्ष होता है और इसी चीज़ से ये मात खा जाते हैं। और देखिए, हमेशा ये हर चीज़ को तोल मोल कर देखते हैं। इनके मन में एक ऐसी तराजू चल रही होती है जो चीज़ों को तोल मोल कर देखती है। और यही जो इनकी आदत होती है, कभी-कभी इनको फैसला लेने में किसी काम के लिए बहुत देर हो जाती है। तुला राशि के जातक को हमेशा भौतिकवादी राशि कहा जाता है। भौतिकवादी की अधिकता के कारण ये ऐशो आराम, गैर ज़रूरी चीज़ों में पैसा बहुत खर्च करते हैं। अगर आप किसी जातक को देखें, तुला राशि के जातक को, वो बहुत खर्चीले होते हैं। अपने ऐशो आराम पे बहुत सी चीज़ें ये खर्च करते हैं, ज़रूरी चीज़ों पर भी ये पैसे खर्च करते हैं। लेकिन जो भौतिक सुख सुविधाएं हैं उन पर बहुत अधिक खर्चा करने वाले होते हैं। अगर इनकी हम स्वास्थ्य की बात करें तो देखिए, इन्हें त्वचा से संबंधित तो कुछ परेशानियां ज़रूर होती हैं, साथ ही इनको अनिद्रा की शिकायत भी रहती है और पेट संबंधी परेशानियां भी इनको कभी-कभार ज़्यादा हो जाती हैं। बाकी इनके पीठ के निचले हिस्से में दर्द जैसी समस्याएं उम्र के साथ आनी शुरू हो जाती हैं। लेकिन इस राशि की जो बहुत अच्छी खासियतें हैं वो हैं कि ये हर चीज़ में सामंजस्य बना सकती हैं। और देखिए, प्रेम को तो समर्पित होती है पूरी तरह से। इनका जीवन साथी हमेशा इनसे खुश होता है क्योंकि ये प्रेम को समर्पित होते हैं, अपने साथी की हर ख्वाहिशों को पूरा ये करना जानते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना।